दोस्तों, आज हम आपको लेकर आए हैं तामिलनाडू के परसित शहर चन्नाई में आज पास बहुत सारे दुकाने हैं जहां पर लोग अपनों के लिए ख्रिदारी करते हैं और मरीना बीच तक पहुंचने का सारा इलाका बेहधी रतीला है जब रेट पे चलना पड़ता है थोड़ी से मिश्किल तो आती ही है लेकिन जैसे ही मरीना बीच पर हम पहुंचते हैं और सामने बड़ा सा समंद्र देखते हैं उठती हुई लहरे देखते हैं तो सारी धकान जो है चूमंतर हो जाती है आपको लोगों की भीड जो है वो दिखाई देगी कहते हैं कि गर्मियों की छुटियों में एक दिन में करीब पचास हजार लोग यहां पर आते हैं और अगर हम फर्वरी नवंबर के मिहीनों की बात करें तो 15,000 से लेकर 20,000 तक के लोग जो है मरीना बीच पर घूमने के मरीना बीच पर सुभा का नजारा बेहती सुकून देने वाला है ठीक वैसे ही रात को यहां पर बड़ा ही अच्छा माहोल होता है एक तरफ समुंदर की लहरे और दूसरी तरफ च्पाटी जहां पर आपको हर एक थाल पर च्पाटी जहां पर चारे का नजा पर बादा की वैसे हैं सेंथोम चर्च जो मरीना बीच के पास ही है लेकिन ये विश्व की परसिद्ध चर्चों में से एक है अपने इतिहास के कारण ये बेहती खास थां रखती है आपको इसके इतिहास के बारे में ज़ादा बताएंगे और इस चर्च के हर एक भाग में आपको लेकर जाएंगे लेकिन अगली वीडियो में तो यहाँ पर आपको बता दे कि सेंथोम चर्च जो है चन्नेई का बेहती पर सिद्ध चर्च है जहाँ पर दूर दूर से लोग आते हैं तो दोस्तों ये है रिपन बेल्डिंग जो बेहधी पर सिद्ध है और ग्रेटर चन्य कॉर्परेशन का मुख्य दफ्तर है दोस्तों इसकी खासियत ये है कि ये रंग बदलती है मेरे कहने का मतलब है कि यहाँ प जाती है किसे दिन आपको ये औरेंज कलर की दिखाई देगी और जैसे कि आज आप देख रही है आज ये नीले रंग की दिखाई दे रही है क्योंकि इसकी अंदर जितनी भी लाइट्स है वो नीले रंग की ओन की गई है तो इसकी ये खासियत है कि ये राट में जब आप निकलते हैं तो किसी दिन पीली, किसी दिन हरी, किसी दिन नीली ये बिल्डिंग जो है बेहद ही अकरशित करती है रेलवे स्टेशन के बिल्कुल पास है और आपको बता दे कि 1913 से ये बिल्डिंग बनी हुई है अंगरीजों के समय से ये बिल्डिंग बनी हुई है और बिल्डिंग तो अगली वीडियो में कहीं और लेकर चल देंगे तब तक के लिए गुट बाई